नमस्कार, HDV News देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं सृष्टि मिश्रा। एक बार फिर से डिबेट में आपका स्वागत है। अजय जी, आपका एक बार फिर से डिबेट में स्वागत है और आज बड़ी चर्चा इस पर कर लेते हैं कि क्या वो तमाम न्यूज चैनल्स में हेडलाइन चल रहा है, Atiq Ahmed का ISI से बहुत गहरा नाता, बहुत गहरा संबंध।
जी जी।
अब आपको बता दें, प्रयागराज में उनके आतंकी किस्से पुराने हैं और एक आतंकी जो गिरफ्तार किया गया था 2021 में, उसके पासपोर्ट बनाने का इल्जाम भी Atiq Ahmed और अशरफ पर लग चुका है। और ये भी अजय जी, दोनों भाइयों ने पुलिस के सामने ये कबूलनामा किया कि हमारा पाकिस्तान से कनेक्शन था, ISI से कनेक्शन है। ये भी बता दूं आपको अंतिम में कि Atiq Ahmed और अशरफ पाकिस्तान से हथियार खरीदने का काम कर रहे थे। आज विपक्ष को अजय जी आप क्या बोलेंगे, जिन्होंने ये कहा कि हत्या गलत हुई है और गरीबों का मसीहा Atiq Ahmed, मासूम बेचारा बेबस Atiq Ahmed?
देखिए, अतीक के संबंध आई ISI से थे, पाकिस्तान से थे।
जी।
उसके कई रिलेशन के लोग भी रहते थे।
हम्म।
अशरफ के भी रिश्तेदारियां हैं और बंगाल में हैं और बांग्लादेश में है अशरफ की।
जी। हम्म। ठीक है। ठीक है।
अशरफ का जो साला है वो अभी वहाँ गया था कलकत्ते, वहाँ से सऊदी अरबिया चला गया है।
हम्म। ठीक है।
और अशरफ के बहुत अच्छे संबंध थे इनके और असद के, और ये पंजाब के रास्ते से भी इनके पास हथियार आते थे।
हम्म। जी।
अभी इनका एक आदमी लखनऊ के रास्ते से ला करके इलाहाबाद प्रयागराज लाया और वहाँ पे नैनी ले गया।
हम्म। जी।
नैनी में जो फार्म हाउस है एक, वहाँ पे उसने असलहे रखे।
हम्म।
वहाँ से खजूर का ऑनलाइन व्यापार करता था और वास्तव में खजूर की जगह व्यापार इसका होता था।
जीशान कमर आतंकी जो गिरफ्तार हुआ, जी
जी, और जिशान को बाकायदे पाकिस्तान में ट्रेनिंग मिली थी।
बिल्कुल।
और जिशान के लिए एक के और के लिए और आ, आ, खुद इसके भाई अशरफ ने लिखा था कि पासपोर्ट बनाने के लिए, और पूरी पूरी पैरवी अशरफ ने की थी।
बिल्कुल। हाँ।
तो इनके संबंध पाकिस्तान वहाँ से। दूसरा, अतीक इतना बड़ा वो था कि अतीक के पूरे हिंदुस्तान में बदमाशों से यहाँ से केरल तक सब जगह उसके संबंध थे बहुत अच्छे।
हम्म। जी।
आप अंदाज़ ये लगा लीजिए कि जो बड़े बड़े डॉन थे, बॉम्बे के डॉन एक, वो अबू सलेम ने इनको कई बार प्रश्रय दिया था, कई बार रुकाया।
हाँ। हम्म। हम्म।
अबू सलेम बाकायदे इनकी मदद करता था, जो वहाँ का बहुत बहुत बड़ा डॉन था।
अबू सलेम को तो आतंकवादी कहा जाता है।
हाँ, आतंकवादी।
जी।
वही उसने दिल्ली में इनको बहुत पहले प्रश्रय दिया था, अतीक वगैरह को रुकाया था जब इनको पुलिस ढूंढ रही थी।
हम्म।
इसके बाद वो बॉम्बे ले गया था, बॉम्बे में रुकाया था अपने घर पे। दिल्ली का एक बहुत बड़ा नेता जो बाकायदे पुलिस रिकॉर्ड में था।
ठीक है। ठीक है।
दूसरी आपको बताना है कि अतीक के लिए पाकिस्तान में कैंडल मार्च किया गया है, नवाए वक्त जंग फ्रंटियर पोस्ट और डॉन।
हम्म।
अभी हमने खुद वहाँ के पेपर में देखा है कि वहाँ पे इनके लिए कैंडल मार्च हो, चूँकि पाकिस्तान में इसके रिलेशन थे और पाकिस्तान में लगातार दीपक चौरसिया ने भी इसका उल्लेख किया है अपने उस पर।
हम्म। हम्म। पाकिस्तान में नहीं, जब भारत में नारे लगाए जा सकते हैं तो पाकिस्तान तो आम बात हो गई।
हाँ हाँ, और भारत में भी आपको बताना, तमाम राजनीतिक दलों ने जो ही ये हुई है तो उधर प्रशासन और वो सरकार कर रही थी, वो एक तरफ Yogi जी पता लगा रहे थे कैसे मर्डर हो गया ये सब जो ही हुआ, उस उनसे भी पहले विपक्ष के लीडर सब आपस में लगा रहे थे कि कैसे क्या इसका राजनीतिक फ़ायदा उठाया जाए।
हम्म। बिल्कुल जी। हम्म। जी।
दूसरी बात बताना है कि अभी तक तो अतीक था जो मर गया, अब उसकी राजनीतिक रोटी सेकी जा रही है और ख़ास तौर से निकाय चुनाव में हर राजनीतिक दल लगा हुआ है कि हम इसको कैसे कैश करावें।
हम्म। हाँ। ठीक।
और यही पोजीशन बंगाल वगैरह में है, बिहार में, वो चाह रहे हैं इसके ज़रिए मुस्लिम वोट को हम कैश कर लें, मगर हकीकत यह है कि मुस्लिम अतीक के नाम पर यूनाइट होने के चांस नहीं है।
हम्म।
मुस्लिम का खुद मानना, अच्छे मुस्लिम का, कि अतीक अपराधी था, अतीक अपराधी था।
हम्म। ठीक है। अच्छा अजय जी, देखिए एक और सवाल बहुत अहम यहाँ पर हो जाता है। पाकिस्तान की तो आपने जिक्र किया पाकिस्तान के बारे में कि वहां पर कैंडल मार्च निकाला जा रहा है माफिया दुर्दांत अपराधी Atiq Ahmed के समर्थन में। ये बताइए कि बीज बोने का काम यहाँ पर किसने किया? और देखिए यहाँ पर बीज बोया गया केवल एक चुनाव के लिए, केवल एक वोट के लिए। आप माफिया को यहां पर सही ठहरा रहे हैं, आप माफिया के वोट जो है वो छट जाए आपसे, इसके लिए आप सरकार के व्यवस्था पर सवाल उठा रहे हैं। तो ये बताइए कि आम जनता जो समझदार इतनी नहीं है, देखिए बहुत सारी आम जनता यहां पर जो देख रही है हमें, उनमें से कई लोग ऐसे होंगे जो समझ रहे हैं इसके पीछे की कहानी को कि राजनेता ऐसे बयानबाजी क्यों दे रहे हैं, लेकिन उन गांव-गांव तक अब क्या संदेश देना चाहेंगे जिनको ये तक पता नहीं है कि आखिर अतीक का समर्थन क्यों?
देखिए, मैं आपको इसमें बता दें, एक नूर अहमद जी हैं वो लखनऊ में, काफ़ी अच्छे वो थे।
जी।
इन नेताओं ने उनको मजबूर कर दिया और उन्होंने Yogi के लिए कहा कि Yogi ने हत्या करा दी।
हाँ। बिल्कुल।
ये लोग खुद डायरेक्ट बयान न दे के उनसे कहलाया, तो उनको कहलाया, उनका वो अरेस्ट हो गए।
हाँ।
और नूर अहमद जी अच्छे वो थे, उनको ये हुआ कि आप छपास रोगी हैं, छप जाएंगे। ऐसे इन्होंने क्या किया, जब इन्होंने किया तो तौकीर रजा पहला आदमी था, उसने कहा कि हम धरना और प्रदर्शन करेंगे।
बिल्कुल।
वो देवबंदी समाज का बहुत बड़ा लीडर है, मगर उन राजनीतिक नेताओं को अगले ने एक तमाचा मारा कि ये जितने राजनीतिक नेता सब उसकी हमदर्दी की बात कर रहे हैं, ना कोई जनाजे में गया, ना कोई उसके मुकदमे की पैरवी कर रहा, ना ही वो वैसी कर रहा।
हाँ। और शांति से उसका जनाजा निकला, ये भी तो देखिए।
तो उसने ये बात कही, तौकीर रजा ने बात बड़े अच्छे ढंग से कही कि इन लोगों से तो लाख गुना हम हैं कि हम धरने प्रदर्शन की बात कर रहे हैं और उनका किसी ने सपोर्ट नहीं किया।
हाँ। हाँ। बिल्कुल। हाँ।
और ये राजनीतिक नेता सिर्फ कैश करना चाहते, इन्हीं ने उनको शहीद करा दिया।
हाँ।
और आपको बतलाना है कि जो उनके घर पे ब्लड पाया गया है उनके ऑफिस में, ये भी कोई बहुत बड़ी साजिश है।
उनके कार्यालय में, जी।
ये प्रशासन, प्रशासन और सरकार को प्रश्न चिन्ह लगाने के लिए अतीक और उसका मर्डर हुआ अरशद का, कि उससे बहुत से राज थे।
हम्म।
और आपको बताना है, शाइस्ता ने अपने सीओ को फ़ोन किया कि दिल्ली बॉम्बे जहाँ जहाँ प्रॉपर्टी है सब मेरे नाम कर दो।
हाँ। हम्म।
ये पुलिस के रिकॉर्ड में आ गया।
हम्म।
दूसरी आपको बताना है कि वो जहाँ गुड्डू वगैरह सब गया था, Guddu muslim वगैरह, तो वो डॉक्टर अखलाक जो उसके जीजा हैं उसके यहाँ ये लोग ठहरे थे।
हम्म। जी। हम्म।
डॉक्टर अखलाक आज सस्पेंड कर दिए गए हैं डॉक्टर।
अच्छा।
तीसरा ये है कि चकिया वाले घर पर जिस दिन इसकी Umesh Pal का मर्डर हुआ, इसके पहले शूटर्स के साथ सबके साथ शाइस्ता ने मीटिंग की है एक दिन पहले। और जो इनके घर पे छींटें मिली हैं, इसमें अंदाज़ा ये भी लगाया जा रहा है कि या तो कोई वहाँ से भागा या सुसाइड करने, या फिर पुलिस पे प्रश्न चिन्ह करने के लिए वो ब्लड वगैरह डाल करके ये होगा कि इधर ये मर्डर हो गया ये, तो इससे Yogi और सरकार पूरी पूरी उस पर आ जाएगी।
हाँ, क्योंकि
क्योंकि मैं आपको बता रहा हूँ, एक सीन आंखों देखा, अतीक के घर पे एक चीफ मिनिस्टर गया था, उसका एक कुत्ता था शेर जैसा, उससे हाथ मिला रहे थे चीफ मिनिस्टर, और आप समझ लीजिए कि वो कुत्ता जैसे शेर जैसा था।
जी। हाँ। हम्म। हम्म।
तो अतीक से ये सारे लोग मंत्री मतलब छिपते थे और उससे डरते थे, बचते थे, छिपते थे और डरते थे।
बचते थे, डरते थे, तभी जजों ने सुनवाई को भी नहीं लिया।
हाँ, एक चीफ मिनिस्टर के लिए एक अधिकारी से उन्होंने कहा था कि उससे बात कराओ, तो बोले कि करिए, तो इन्होंने तुरंत बात की, तो चीफ मिनिस्टर को डायरेक्ट फ़ोन मिला और चीफ मिनिस्टर ने डायरेक्ट सीधे कहा उस अधिकारी से।
हम्म। हम्म। हाँ।
ये अतीक की पोजीशन थी।
हम्म, इतिहास उसका।
एक हाँ, एक बार एक जेलर था पांडे, तो उन्होंने इनका जब वो किया तो पता चला एडीएम उसको अंदर तक अतीक को छोड़ने आए, तो जेलर को भी ये लगा कि एडीएम छोड़ने आए, बोले नेताजी से बात कर लेना।
अच्छा देखिए, नेताजी आप करार दे रहे हैं। हाँ। अब ये बताइए, शाइस्ता की थोड़ी बात कर लेती हूँ, उस पर टिप्पणी दीजिए। देखिए यहाँ पर शाइस्ता के बारे में ऐसी बातें हो रही है और दर्शक भी इसको जान रहे होंगे किस तरीके से शाइस्ता के लिए सहानुभूति दिखाई जा रही है कि उसका बेटा तो शहीद हो गया और उसके पति की हत्या कर दी गई है। अब ऐसे में उस पर गिरफ्तारी की तलवार नहीं अटकनी चाहिए। और आपने ये बातें अभी साफ की है कि किस तरीके से शूटर्स के साथ मीटिंग करने का काम उनकी पत्नी Shaista Parveen करती थी। क्या संदेश देंगे?
देखिए शाइस्ता की बताना, शाइस्ता की पकड़ बहुत मजबूत है, अतीक से भी ज़्यादा।
बिल्कुल ठीक है।
शाइस्ता का मेडिकल लाइन में भी अच्छी पकड़ थी। शाइस्ता पैसे का लेन देन करती थी, कई कंपनियों में शाइस्ता का पैसा लगा था करोड़ों में।
अच्छा। अच्छा।
दूसरी आपको बताना है, कई बिल्डर्स ऐसे बड़े-बड़े जिनको शाइस्ता ऑपरेट करती थी, वो पुलिस के रिकॉर्ड में भी आ गए।
हम्म। हम्म।
यही एक वजह खुद अतीक ने अपने बयानात में ये बताया था कि ये ये पोजीशन, ये ये उसी में उसका मर्डर हो गया कि लोगों के नाम आ रहे थे कई बड़े बिल्डर्स के, कई बड़े उसके, कई राजनीतिक नेताओं के कर रहे थे।
खुल रहे थे राज। हम्म।
और आपको बताना है कुछ नेता बहुत महत्वपूर्ण थे इधर इलाहाबाद की राजनीति में, कुछ नेता अभी पैदल किए गए चार पांच रोज में चुनाव में, उनके भी शाइस्ता से संबंध थे, मतलब पैसे के लेन देन के।
ठीक है। हम्म। हम्म। हम्म।
दूसरी आपको बता दें कि सीजीएम कोर्ट में कल जो है वो जहाँ तक है कि ऐसा जो है नूरी वो सरेंडर कर सकती है और शाइस्ता भी कर सकती है, क्योंकि कल सुनवाई है और एक अप्लीके हाँ हाँ शाइस्ता श्रावस्ती में थी इसके पहले, श्रावस्ती के कछार पर, इस समय इलाहाबाद प्रयागराज में वो है, चूँकि अपने मोबाइल नहीं उठा रही और उसको जानने वाले वहाँ की चूँकि जन नेता रही है, वो हमें सांसद रहा, विधायक रहा कई बार।
हम्म। अच्छा। शाइस्ता के किसी गांव में छिपे होने की खबर सामने आती है अजय जी। हम्म। हम्म। हम्म।
और दूसरी बात है कि हर पार्टी जो है उसको पीछे से बैक कर रही।
हम्म।
एक पार्टी राजनीतिक थी, दो तीन राजनीतिक पार्टी को उसने यूपी में लॉन्च किया है।
अच्छा।
एक हैदराबाद की पार्टी, इवन अपना दल की भी विधायक रहा वो अतीक, अपना दल को भी एक समय उसने बहुत सपोर्ट किया था।
हम्म। हम्म।
तो बहुत से लोग जो है शाइस्ता के इशारे पे चलते हैं। शाइस्ता अगर किसी घर पे चली जाएगी तो लोग उसमें हर चौथा घर इलाहाबाद में उसको संरक्षण देगा, ये भी ऐसा, ये भी सच है।
ठीक है, संरक्षण देगा। ठीक है, अंतिम सवाल कुछ शब्दों में बयां कीजिए अजय जी। मेरा अंतिम सवाल आपसे ये होगा, ये बताइए कि अभी देखिए गुत्थी कहीं ना कहीं सुलझ नहीं रही है पुलिस के द्वारा और यहाँ पर एक एक तार जुड़े हुए सामने आ रहे हैं। आपने ये बातें कही कि गिरफ्तारी के डर से Atiq Ahmed और अशरफ की हत्या की गई, क्या लगता है UP police को एक सबसे बड़ी चुनौती अब तक के सालों में?
बहुत बड़ी चुनौती मैं आपको बता रहा हूँ, इनका अशरफ का जो सगा साला है सद्दाम, उसकी मैं लेटेस्ट बता रहा हूँ, बंगाल गया था, उसके साथ तीन लोग थे, दो बांग्लादेश चले गए, ढाका से खुलना के रास्ते से वो समुद्री मार्ग से पाकिस्तान पहुँच गए, और एक जो था वो सऊदी अरबिया पहुँच गया, इनका सगा साला सद्दाम।
हाँ। हाँ। हम्म। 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 हम्म।
दूसरा ये है कि असद का और जो गुलाम का आज जो रिक्रिएशन हो रहा था वहाँ पे उसके बाद उनके कुछ लोग गए मिलने, और ये जो वहाँ झांसी गया था, ये पंजाब गया, पंजाब से झांसी गया, जो इसके लड़के का जब काउंटर हुआ उसके पहले एक चीज़ और है कि बबीना वहाँ पे मिलिट्री का कैंप है, वहाँ पर भी ये लोग आसपास गए थे, उसके भी आउटपुट लिए जा रहे हैं, उसके भी।
हम्म। हम्म। ठीक है। हम्म। हम्म। ठीक है,
तो इनका पाकिस्तान से संबंध था और इनका और, और कई बड़े-बड़े नेता इनको खुल करके सपोर्ट कर रहे हैं, खुल करके सपोर्ट कर रहे हैं।
सपोर्ट करते थे। हम्म।
और निश्चित तौर पे मेरा अंदाज़ा है कि कल वहाँ पे चूँकि सुनवाई है और उसने वो दी, कल निश्चित तौर पे जो नूरी है वो सरेंडर करेगी, ऐसा नूरी उसकी और उसके भी संबंध थे, उसके मिलिट्री का ऐसा नूरी के वो मुख्तार अंसारी के पास मिलिट्री की वो निकली थी।
हम्म।
तो आप सुन लिए, चीफ मिनिस्टर का फ़ोन आया तो मामला दबा दिया गया था।
ठीक है।
आज ये पोजीशन है कि आपको बताने सभी नेता हैं, इवन एक ने एक आईएएस को मार दिया था सबके सामने, तो नीतीश कुमार ने उसको छुड़ा लिया।
हम्म।
अब देखिए कि ताजुब है, जिस आदमी को फांसी हुई आजीवन कारावास, उस डीएम की हत्या, उसने सार्वजनिक रूप से हत्या की, उसको नीतीश कुमार ने खुद जब सजा अजा हो गई और उसको छुड़ाने को दे दिया और नीतीश कुमार उसके यहाँ पहुँचे घर, तो जब एक मुख्यमंत्री कर लेगा, यही पोजीशन यूपी में थी, तो अब इस बात की कोई गारंटी क्या लेगा कि जब एक मुख्यमंत्री हाथ रख देगा तो हत्या और आदमी करेगा।
डीएम की हत्या के मामले में। हम्म। अच्छा।
कि काफ़ी पैसा निकला है असद के, उसके मरने के बाद भी एटीएम से जफर ने पैसे निकाले।
हम्म।
जफर पुलिस हिरासत में शायद आ चुका है
हम्म।
और जफर ने पैसे निकाले, उसके बाद काफ़ी बड़ा अमाउंट हुआ और काफ़ी प्रॉपर्टी रजिस्ट्रियां सब अपने नाम कराई जा रही, दूसरे के नाम शाइस्ता इस उसमें लगी हुई और पूरा पूरा नेटवर्क शाइस्ता के उसमें कई राजनीतिक दल, कई कंपनी वाले वो अपने गिरफ्त में लिए, उस बीच में लिखा पढ़ी चल रही है, सब वो साइन हो रहे हैं और साइन करके प्रॉपर्टियाँ जो हैं, अच्छा मोस्टली बेनामी संपत्ति अतीक के पास, बड़े लोग अपने नाम से संपत्ति नहीं रखते, बेनामी उन संपत्तियों को आपस में टर्नओवर किया जा रहा है, चूँकि उसमें कहीं अतीक फंसे।
हम्म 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 हम्म। जी। ठीक है।
ऐसा इस समय इस काम में लगी हुई जिसमें कई राजनीतिक लोग, कई पूर्व मंत्री, मुख्यमंत्री ये सब लगे हुए हैं और तमाम बड़े-बड़े नेता, और वो वहाँ पे है इस समय, वहाँ पे छत्तीसगढ़ में। छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री ने अभी कहा है मेरी कोई ज़रूरत हो, हालांकि वहाँ पे सपोर्ट इन सबको, इसके पहले वो राजस्थान चला गया था, उड़ीसा गया था, विपक्ष के कई राजनीतिक नेता भेज रहे हैं और ये हैदराबाद कनेक्शन है।
ठीक है।
और अगर हैदराबाद शाइस्ता चली गई या Guddu muslim तो कोई भी नहीं पकड़ पाएगा।
ठीक है, तो देखिए यहाँ पर एक डर भी है जो पत्रकार जी ने उल्लेख किया कि अगर हैदराबाद चली जाती Shaista Parveen तो यहाँ पर UP police के लिए मुश्किलें बढ़ी हुई नजर आएंगी। फिलहाल ISI से कनेक्शन क्या मामला, अतीक का इतिहास अपराध का कितना पुराना, और जहां पाकिस्तान में नारे लगाए जा रहे समर्थन में, जरा सोचिए देश की विडंबना क्या होगी। यहां भारत में भी Atiq Ahmed जिंदाबाद के नारे लगाए जा रहे हैं। ऐसे में आप तय कीजिए कि आपको आखिर करना क्या है, और जो भी आपकी राय पाकिस्तान से रिलेटेड जो बात सामने आई है, आतंकी गिरफ्तार जो किया गया था उससे Atiq Ahmed और अशरफ का कनेक्शन था, तो इस पर सोचने वाली बात है कि आखिर और कितने राज Atiq Ahmed के मामले में खुलते हुए नजर आएंगे। अजय जी बहुत शुक्रिया डिबेट में जुड़ने के लिए, और आपकी जो भी राय हो आप कमेंट करके बताइए। बहुत शुक्रिया HDV News से जुड़ने के लिए।